नमस्कार, Study By Virendra sir channel में आपका स्वागत है। आइए आज हम लोग बीए सेकेंड सेमेस्टर दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय के इतिहास विषय के फर्स्ट प्रश्न पत्र के अंतर्गत जो हम लोगों को दिल्ली सल्तनत का इतिहास पढ़ना है, इसमें हम लोग आज बलबन को पढ़ेंगे, जिसका पूरा नाम, मूल नाम बहाउद्दीन था और उपाधि उसने गयासुद्दीन की ली थी जब सुल्तान बना था। तो आइए इससे महत्वपूर्ण जो प्रश्न मिड टर्म में बनेंगे वह बलबन के बारे में, उसके राजत्व के बारे में प्रश्न बनेगा कि बलबन के राजत्व को स्पष्ट कीजिए या बलबन रक्त और लौह की नीति का पालन करता था, स्पष्ट करिए। तो यह पीडीएफ फॉर्म जो है यहाँ से आप लोग उसे तैयार कर लेंगे और इन टर्म से संबंधित प्रश्नों को मैं साथ ही साथ बताते चलूँगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। तो आइए देखें, आज हम लोगों का टॉपिक है गयासुद्दीन बलबन, जिसका कार्यकाल था बारह सौ छाछठ ईस्वी से बारह सौ सतासी ईस्वी। तो कार्यकाल से यदि प्रश्न बनेगा तो बारह सौ छाछठ से बारह सौ सतासी ईस्वी। और गयासुद्दीन बलबन का मूल नाम क्या था? तो इसका मूल नाम था बहाउद्दीन। और यह किस जात का था? तो इल्बारी तुर्क था। और इसका उपनाम क्या था बलबन का? तो बलबन का जो उपनाम था वह था बलबन खुर्द। और उपाधि गयासुद्दीन की इसने लिया था कब? जब सुल्तान बना तो यह गयासुद्दीन का उपाधि धारण किया। और उलुग खां की उपाधि भी इसे नासरुद्दीन महमूद, जो इसके पहले हम लोग पढ़े थे, उसने इसे उलुग खां की उपाधि दिया था। तो यह प्रश्न बन सकता है कि बलबन को उलुग उलुग खां की उपाधि किसने दिया? तो नासरुद्दीन महमूद ने की दिया। और उलुग खां का मतलब क्या होता है? तो महान खां होता है, इसे तैयार कर लें। और बलबन जो था वह राजत्व के किस सिद्धांत में विश्वास रखता था? तो वह नियाबते खुदाई, नियाबते खुदाई राजत्व के सिद्धांत पर विश्वास करता था। यानी कि नियाबते खुदाई का अर्थ है पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि। यानी कि बलबन ने राजत्व के सिद्धांत में अपने से पूर्व शासकों, सुल्तानों की स्थितियों को देखकर वह देखा था कि अपने से पूर्व खुद उसके जो मंत्री के रूप में, नायब के रूप में कार्य किया था नासरुद्दीन महमूद के समय में, तो वह देख चुका था कि किस प्रकार दिल्ली सल्तनत के सुल्तान को कमज़ोर होते ही जो अमीर हैं वे किस तरह उस पर हावी हो जा रहे हैं। इसे उसने समाप्त करने का प्रयास किया। इसलिए उसने राजत्व के सिद्धांत में नियाबत खुदाई, यानी कि वह कहा कि जो सुल्तान होता है वह पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि होता है, और दूसरा जिल्ले इलाही, जिल्ले इलाही मतलब कि जो सुल्तान होता है वह ईश्वर की प्रतिछाया है, इसलिए उसने अपने राजत्व के सिद्धांत में इन दोनों सिद्धांतों को नियाबत खुदाई और जिल्ले इलाही को महत्वपूर्ण स्थान दिया और सुल्तान के पद प्रतिष्ठा को प्रतिष्ठित किया। आगे देखें, जियाउद्दीन बरनी ने बलबन को खुफिया कातिल, जनता का पिता एवं नायक कहा है। तो यह प्रश्न बन सकता है कि किसने बलबन को खुफिया कातिल, जनता का पिता एवं नायक कहा है? तो जियाउद्दीन बरनी ने। आगे देखें, प्रश्न बनेगा, पालम बावली शिलालेख के रचनाकार कौन थे? तो पालम बावली शिलालेख के रचनाकार योगेश्वर पंडित थे। और पालम बावली शिलालेख में बलबन की तुलना किस कार्य को करने के लिए किया गया था? तो भगवान विष्णु के कार्यों को संपन्न करने का उल्लेख किया गया है पालम बावली शिलालेख में, और इसके रचनाकार योगेश्वर पंडित थे। और आगे गढ़ मुक्तेश्वर अभिलेख में बलबन को खलीफा का सहायक बताया गया है। तो यहाँ से प्रश्न बनेगा कि बलबन को किस अभिलेख में खलीफा का सहायक बताया गया है? तो गढ़ मुक्तेश्वर अभिलेख में। और आगे देखें, बलबन ने सुल्तान बनते ही सबसे पहले मेवातियों का दमन किया था बारह सौ सड़सठ ईस्वी में। जैसे ही बलबन ने बारह सौ छाछठ ईस्वी में सुल्तान बना, वह सर्वप्रथम मेव जनजाति, जिन्हें मेवातियों कहते थे, यह जनजाति का दिल्ली के द्वाब में आतंक था। बर्नी ने बताता है कि मेवातियों के डर से शाम होने से पहले ही दिल्ली के हर घर के फाटक बंद हो जाते थे। यही कारण है कि सिंहासन पर बैठते ही सर्वप्रथम बलबन ने बारह सौ सड़सठ ईस्वी में मेवातियों का दमन किया और दिल्ली के आसपास के द्वाब में आतंक को शांत किया। तो इसे आप देख लें, तैयार कर लें। आगे देखें, रजिया की मृत्यु के बाद मोइनुद्दीन बहराम शाह 1240 से 1242 ईस्वी तक तथा उसके बाद अलाउद्दीन मसूद शाह 1242 से 1246 ईस्वी तक और उसके पश्चात नासरुद्दीन महमूद 1246 से बारह सौ पैंसठ ईस्वी तक सुल्तान बने, लेकिन वे अयोग्य रहे। उसके पश्चात बलबन दिल्ली सल्तनत का सुल्तान बना। तो इसके विषय में मैं पहले की वीडियो में आपको बता चुका हूँ और एक प्रश्न छूट गया था, आप तैयार कर लेंगे कि जो नासरुद्दीन महमूद था, यह टोपी सिलकर अपना जीविकोपार्जन करता था और इसके शासन का जो कार्यकाल में जो मंत्री के पद पर नियुक्त था वह था बलबन। और बलबन पूरा का पूरा इसके शासनकाल के में 20 वर्षों तक, लास्ट के 20 वर्षों में पूरा का पूरा दिल्ली सल्तनत की सत्ता का उपभोग खुद किया और 1200 जैसे ही पैंसठ ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई नासिरुद्दीन महमूद की, तो वह बलबन दिल्ली सल्तनत का सुल्तान बना। तो आप इसे तैयार कर लेंगे। आइए आगे देखें। बलबन अपने को मशहूर ईरानी बादशाह अफरासियाब को अपना वंश बताया। तो यहाँ से प्रश्न बनता है कि बलबन अपने को किस बादशाह के वंशज का बताया है? तो मशहूर ईरानी बादशाह अफरासियाब का वंशज बताया है। और किस दिल्ली सल्तनत के सुल्तान ने अपने दरबार का गठन फारसी पद्धति पर किया था? तो बलबन ने किया था। और यहाँ से प्रश्न बनता है कि सर्वप्रथम किस सुल्तान ने ईरानी त्यौहार नौरोज, जिसमें सूर्य की पूजा किया जाता है और जो 19 दिनों तक चलता है, इसका प्रचलन बलबन ने कराया था? तो इसे आप तैयार कर लें। और आगे बताया ही हूँ, इसे दोहरा रहा हूँ, देख लें। गयासुद्दीन बलबन, जिसका वास्तविक नाम जो था वो बहाउद्दीन था, और बारह से बारह सौ सतासी ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश का एक शासक था। आप जानते हैं गुलाम वंश का कार्यकाल देखें तो 1206 से 1290 ईस्वी माना जाता है, और उसमें बारह से बारह सौ सतासी ईस्वी तक बलबन ने शासन किया। और बलबन न्यायप्रिय शासक था। और पूर्ववर्ती सुल्तान उसके कौन था? तो नासिरुद्दीन महमूद था, आप जानते हैं। और बलबन का उत्तरवर्ती सुल्तान जो बना वह मुइजुद्दीन कैकुबाद बना, या कैकाबाद हो गया है तो कैकुबाद कहीं कहीं कैकाबाद देता है, लेकिन अधिकतर जगहों पे कैकुबाद देता है, जो इसका पोता था शासक बना। और बलबन की मृत्यु कब हुई? तो बारह सौ सतासी ईस्वी में हुई। इसे आप तैयार कर लें। आगे देखें, बलबन की समाधि जो मकबरा है वह मेहरौली पुरातत्व पार्क दिल्ली में है। तो इसका मकबरा बलबन का कहाँ है? तो दिल्ली के निकट मेहरौली पुरातत्व पार्क में है के नाम से जाना जाता है। और संतान जो था मोहम्मद खां, नासरुद्दीन और बुगरा खान, यह इसके पुत्र थे। और बलबन का पिता एक उच्च श्रेणी का सरदार था। बाल्यकाल में ही मंगोलों ने उसे पकड़कर बगदाद के बाजार में दास के रूप में बेच दिया था। यानी कि बाल्यकाल में ही बलबन को मंगोलों ने पकड़कर बगदाद के बाजार में गुलाम के रूप में बेच दिया था। सुल्तान अल्तमश ने उस पर दया करके उसे मोल लिया। स्वामी भक्ति और सेवा भाव के फलस्वरूप वह निरंतर उन्नति करता गया, यहाँ तक कि सुल्तान ने उसे चेहलगान के दल में सम्मिलित किया था। यानी कि बलबन को किसने खरीदा था? तो बलबन को जो खरीदने का कार्य किया था वह इल्तुतमिश किया था। बात यह होता है, बताते हैं ईसामी इतिहासकार हैं, ईसामी लिखते हैं कि इल्तुतमिश ने बलबन को खरीदने से इनकार कर दिया था क्योंकि उसके चेहरे पर एक दुष्ट महत्वाकांक्षा थी। लेकिन इल्तुतमिश का जो सेनापति था वह वजीर जो था जुनैदी ने इल्तुतमिश की ओर से उसे खरीद लिया था और इल्तुतमिश ने उसे भाग्य का निर्णय समझकर स्वीकार कर लिया था। यानी कि जो यहाँ लिखा हुआ है कि सुल्तान अल्तमश ने उस पर दया करके उसे मोल ले लिया था, वह योग्य था, निरंतर उसने प्रगति की, आगे बढ़ा और अंततः जो इल्तुतमिश ने तुर्कान चहलगानी की स्थापना किया था उस दल में इसने सम्मिलित कर दिया। और रजिया के राज्यकाल में नियुक्ति इसकी जो हुई बलबन की अमीर शिकार के पद पर हुई। तो यहाँ से प्रश्न बनेगा कि रजिया ने अमीर शिकार के पद पर किसको नियुक्त किया था? तो बलबन को नियुक्त किया था। और बहराम ने, बहराम शाह के शासनकाल में उसको रेवाड़ी तथा हांसी के क्षेत्र प्रदान किए गए। तो बल, बलबन को किसने रेवाड़ी तथा हांसी के क्षेत्र प्रदान किए? तो बहराम शाह ने। और उसे कौन सा पद दिया? तो अमीर आखूर का पद दिया। आप जानते हैं अमीर आखूर जो होता था वह अश्वशाला का प्रधान था और 1245 ईस्वी में मंगोलों से लोहा लेकर अपने सामरिक गुण का प्रमाण दिया था। आगामी वर्ष जब नासरुद्दीन महमूद सिंहासन रूढ़ हुआ तो नासरुद्दीन महमूद ने बलबन को मुख्यमंत्री अमीर हाजिब पद पर आसीन किया। तो बलबन को मुख्यमंत्री या अमीर ए हाजिब का पद किसने दिया? तो नासरुद्दीन महमूद ने दिया। और सैंतालीस वर्ष तक उसने इस दायित्व, उत्तरदायित्व को निभाया। इस अवधि में उसके समक्ष जटिल समस्याएं प्रस्तुत हुईं तथा एक अवसर पर उसे अपमानित भी होना पड़ा, परंतु उसने न तो साहस ही छोड़ा और न ही दृढ़ संकल्प। वह निरंतर उन्नति की दिशा में ही अग्रसर रहा। उसने सर्वप्रथम आंतरिक विद्रोहों का दमन किया और बाह्य आक्रमणों को असफल बनाया। सन 1246 ईस्वी में द्वाब के हिंदू जमींदारों की निर्ममता से हत्या कर दी। तत्पश्चात कालिंजर व कड़ा के प्रदेशों पर अधिकार जमाया। प्रसन्न होकर सन बारह सौ उनचास ईस्वी में बलबन ने सुल्तान को से अपनी पुत्री का विवाह उसके साथ किया। सुल्तान ने उसको नायब सुल्तान की उपाधि प्रदान की, यानी कि बारह सौ उनचास ईस्वी में बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह नासरुद्दीन महमूद से किया और नासरुद्दीन महमूद ने प्रसन्न होकर उसे उलुग खां की उपाधि दी और साथ ही साथ उसको नायब सुल्तान की उपाधि प्रदान की। सन बारह सौ बावन ईस्वी में उसने ग्वालियर, चंदेरी और मालवा पर अभियान किए। प्रतिद्वंदियों की ईर्ष्या और द्वेष के कारण एक वर्ष तक वह पदच्युत रहा, परंतु शासन व्यवस्था को बिगड़ती हुई स्थिति देखकर सुल्तान ने विवश होकर उसे बहाल कर दिया। यानी कि जो अमीर थे वे नासरुद्दीन महमूद के कान भरने शुरू कर दिए, जिससे नाराज होकर नासरुद्दीन महमूद ने इसे बलबन को सच्चा सत्ता से पदच्युत कर दिया। मुख्यमंत्री यानी कि जो यहाँ पे पद था उस पद से क्या किया, निकाल दिया, यानी कि जो नायब सुल्तान की उपाधि थी उसे छीन लिया। लेकिन बलबन अपने कार्य में निष्ठा से लगा रहा और जब शासन व्यवस्था की स्थिति बिगड़ने लगी, सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद ने विवश होकर दोबारा बलबन को कार्यभार दिया और बलबन ने अपने उद्दंड अमीरों को नियंत्रित करने का प्रयास किया और सन 1255 ईस्वी में सुल्तान के सौतेले पिता कुतलुग खां के विद्रोह को दबाया और सन पंद्रह सौ बारह सॉरी बारह सौ सत्तावन ईस्वी में मंगोलों के आक्रमण को रोका। सन बारह सौ उनसठ ईस्वी के बागियों का नाश किया। उसने बारह सौ उनसठ में जितने ही सुल्तान के बागी थे अमीर, उनका नाश किया और 1260 ईस्वी से लेकर बारह सौ ईस्वी तक उसकी कृतियों का इतिहास प्राप्त नहीं है। यानी कि बलबन के कार्यकाल में के पूर्व जो उसने उत्तरदायित्व नासिरुद्दीन महमूद के शासनकाल में संभाला था, उसमें 1260 से बारह ईस्वी तक के कृतियों पर इतिहास का पता नहीं है। उसने सैंतालीस वर्ष तक राज्य किया। सुल्तान के रूप में उसने जिस बुद्धिमत्ता, कार्यकुशलता तथा नैतिकता का परिचय दिया, इतिहासों इतिहासकारों ने बलबन की भूर भूर प्रशंसा की है। शासन पद्धति को उसने नवीन सांचे में ढाला और उसको मूलतः लौकिक बनाने का प्रयास किया। वह मुसलमान विद्वानों का आदर तो करता था, लेकिन राजकीय कार्यों में उसको हस्तक्षेप नहीं करने देता था। उसका न्याय पक्षपात रहित और उसका दंड अत्यंत कठोर था। तो यहाँ से भी प्रश्न बनेंगे कि बलबन के समय में न्याय का कठोर कैसा था, तो दंड जो था अत्यंत कठोर था। इसी कारण उसकी शासन नीति को लौह और रक्त की नीति कह के पुकारते हैं। लौह और रक्त की नीति कहकर संबोधित किया जाता है। तो बलबन ने किस नीति का पालन किया था? तो रक्त और लौह की नीति का पालन किया था। आइए आगे देखें। वह मुस्लिम विद्वानों का तो आदर करता ही था, लेकिन वह उनका हस्तक्षेप जो था वह राजकीय कार्यों में नहीं मानता था। और वास्तव में उसके समय में एक ऐसी ही व्यवस्था की आवश्यकता थी, क्योंकि अमीर थोड़ा भी मौका पाते थे तो सुल्तान के विरुद्ध षड्यंत्र शुरू करते थे और साथ ही साथ मंगोलों के आक्रमण का लगातार सामना उसे उत्तर पश्चिम सीमा से करना पड़ता था। इसलिए मंगोलों के आक्रमणों की रोकथाम करने के उद्देश्य से उसने उत्तर पश्चिमी सीमांत क्षेत्रों में सुदृढ़ दुर्गों का निर्माण कराया और इन दुर्गों में साहसी योद्धाओं की नियुक्त किया और बलबन ने दीवाने अर्ज एक सैन्य विभाग की स्थापना किया। और मैं पहले बता चुका हूँ, उसने सर्वप्रथम मेवात, द्वाब और कटेहर के विद्रोहियों को आतंकित किया। जब तुगरिल ने बंगाल में में स्वतंत्रता की घोषणा कर दी, तब सुल्तान ने स्वयं वहां पहुंचकर निर्दयता से इस विद्रोह का दमन किया। तो यहाँ से प्रश्न बनेगा कि तुगल, तुगरिल खां का विद्रोह किसके समय में हुआ था? तो तुगरिल खां का विद्रोह बंगाल में हुआ था और सुल्तान स्वयं बंगाल पहुंचकर तुगरिल खां को दंडित किया और उनका दमन किया और साम्राज्य विस्तार करने की उसकी नीति न थी। इसके विपरीत उसका अधिक विश्वास साम्राज्य के संगठन में था। इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु उसने उमराव वर्ग को अपने नियंत्रण में रखा। उमराव वर्ग का मतलब है अमीर वर्ग एवं सुल्तान के पद और प्रतिष्ठा को बनाया। उसका कहना था कि सुल्तान का हृदय दैवी अनुकंपा की एक विशेष निधि है, इस कारण उसका अस्तित्व अद्वितीय है। उसने गैर इस्लामिक प्रथा सिजदा एवं पाबोस की पद्धति को चलाया। तो यहाँ से प्रश्न बनेगा कि किसने गैर इस्लामिक प्रथा सिजदा एवं पाबोस की पद्धति को चलाया? तो इसका आंसर होगा गयासुद्दीन बलबन ने। गयासुद्दीन बलबन सिजदा और पाबोस दो गैर इस्लामिक पद्धति को अपनाया था, जिसमें सम्राट के पाँव को चूमना होता था। उसका व्यक्तित्व इतना प्रभावशाली था कि बलबन को देखते ही लोग, बलबन को देखते ही लोग संज्ञाहीन हो जाते थे। उसका भय व्यापक था। उसने सेना का भी सुधार किया और दुर्लभ और वृद्ध सेना नायकों को हटाकर उनकी जगह वीर एवं साहसी जवानों को नियुक्त किया। वह तुर्क जात के एकाधिकार का प्रतिपालक था, अतः उच्च पदों से अतुर्क लोगों को उसने हटा दिया, यानी कि वह तुर्कों के श्रेष्ठता में विश्वास रखता था। अन्य को उसने शासन के प्रमुख विभागों से हटा दिया। कीर्ति और यश प्राप्त कर वह सन बारह सौ सतासी ईस्वी के मध्य परलोक सिधारा। तो इसकी मृत्यु मैं बता ही चुका हूँ। बलबन के दरबारी फारसी कवि अमीर खुसरो और अमीर हसन थे, जो उस नासरुद्दीन महमूद के बलबन को उलुग खां की उपाधि दी। बलबन ने फारसी त्यौहार नौरोज प्रारंभ कराया। सिजदा और पेबोस या पाबोस एक प्रकार का सम्मान करने की पद्धति थी, जिसमें सुल्तान को लेटकर सम्मान देते थे और सुल्तान का ताज और पैर पर चूमते थे। बलबन दिल्ली की मंगोलों के आक्रमण से रक्षा करने में सफल रहा। बलबन ने प्रारंभ से ही तुर्कान चहलगानी चालीस गुलामों के दल का नाश किया, जिसे इल्तुतमिश ने बनाया था। यानी कि यूँ कहे तो जो अलाउ <clears throat> जो बलबन था, बलबन अमीर तुर्कान चहलगानी का सदस्य रह चुका था, इसलिए वह तुर्कान चहलगानी के अमीरों की उद्दंडता को जानता था, इसलिए उसने तुर्कान चहलगानी का समाप्ति किया। और साथ ही साथ उसका पुत्र जो मोहम्मद खां था, वो मोहम्मद खां बलबन का ज्येष्ठ पुत्र था। वह ज्येष्ठ पुत्र जो बलबन का था वह मोहम्मद खां था और मोहम्मद खां का मंगोलों से रक्षा करते समय बारह सौ छियासी में मर गया था। और जो यहाँ पे अमीर खुसरो और अमीर हसन देहलवी थे, जिसे अमीर हसन देहलवी को भारत का शेख सादी कहा जाता है। यहाँ से महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि अमीर हसन देहलवी को किस उपनाम से जाना जाता है, तो भारत का शेख सादी के नाम से जाना जाता है। और अमीर खुसरो और अमीर हसन देहलवी जो अपने साहित्यिक जीवन की शुरुआत की थी, वह बलबन के ज्येष्ठ पुत्र मोहम्मद खां के समय में ही किया था। और जो आगे रिपीटेड पंक्तियां हैं, नासिरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलूग खां की उपाधि दी थी। और ये भी आप जानते हैं, बता चुका हूं कि बलबन ने फारसी त्यौहार नौरोज प्रारंभ कराया तथा सिजदा और पाबोस का पद्धति भी चलाया, जिसमें सुल्तान के सम्मान में अधिक वृद्धि हुई। मैं ये पहले बता ही चुका हूँ। और तुर्कान चहलगानी ये भी बता ही दिया कि 40 गुलामों के दल का नाश किया था जिसे इल्तुतमिश ने बनाया था। यदि प्रश्न यह बने तुर्कान चहलगानी की स्थापना किसने किया था, तो इल्तुतमिश ने, और इसका दमन या नाश किसने किया, तो यह बलबन ने किया। और के ए निजामी महोदय ने बलबन के विषय में कहा है कि बलबन एक उत्तम अभिनेता की भांति दर्शकों को मंत्रमुग्ध करता था। यानी किसने कहा कि बलबन एक उत्तम अभिनेता की भांति दर्शकों को मंत्रमुग्ध करता था, तो के ए निजामी महोदय जो एक इतिहासकार हैं। और हबीबुल्ला ने बलबन के काल को, ये भी इतिहासकार हैं, हबीबुल्ला महोदय ने बलबन के काल को सुदृढ़ीकरण का युग कहा है। तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि किसने बलबन के काल को सुदृढ़ीकरण का युग कहा है, तो हबीबुल्ला महोदय ने कहा है। तो महत्वपूर्ण जो प्रश्न बनने वाले थे बलबन से, मैं आपको इन प्रश्नों को बताया। और आप अगर पीडीएफ में बलबन के बारे में लिखना आएगा तो पूरे पीडीएफ का आप स्क्रीनशॉट लेकर या इसे देखकर नोट करके समझ कर लिख सकते हैं। और जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न इन टर्म के लिए बनेंगे वह मैक्सिमम प्रश्न जो बनाया था मैं आपको, जो बनने की संभावना थी वह सब बता दिया। इसके बाद आपको पता ही है कि दिल्ली सल्तनत का जो कार्यकाल था उसमें गुलाम वंश 1206 से 1290 ईस्वी था। और आप जानते हैं बलबन का जो कार्यकाल रहा वह बारह से बारह सौ सतासी ईस्वी तक था। तो बलबन की मृत्यु के बाद मात्र तीन वर्ष में दिल्ली सल्तनत के गुलाम वंश की समाप्ति हो जाती है और खिलजी वंश शुरू होता है। इसके बाद बलबन के बाद जो शासक बनता है वो कैकुबाद बनता है और उसके कैकुबाद के विषय में एक शॉर्ट वीडियो हम लोग देखेंगे। आज बलबन से संबंधित जितने प्रश्न थे मैं आपको बताया, मैक्सिमम यही प्रश्न बनते हैं। तो आप लोग अच्छी तरीके से तैयारी करें, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। आप अच्छी तरह से तैयारी करें, आपकी तैयारी बेहतर हो, आप अपने उद्देश्यों में सफलता प्राप्त करें, अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। इसी शुभकामनाओं के साथ आज इतना ही। नमस्कार।